उत्तरी बाहरी जिला के स्पेशल स्टाफ ने उस खूंखार अपराधी को पकड़ लिया, जिसने जहांगीरपुरी थाना के बीट कांस्टेबल के साथ मारपीट कर उससे लूटपाट की और पिस्तल तान दी। उसके बाद एक प्रॉपर्टी डीलर के ऑफिस पर गोलियां चलाई। 25 नवंबर को सिपाही अमरदीप इलाके में अपनी ड्यूटी कर रहा था, जहां दो शख्स रास्ते में गाली गलौज करते जा रहे थे। सिपाही अमरदीप ने उनको रोका और अपना परिचय देते हुए गाली न देने को कहा। इतने में ही उनमें से एक शख्स ने अपने पास से एक पिस्टल निकाली और उसकी छाती पर तान कर ट्रिगर दबा दिया, लेकिन गोली नहीं चल पाई। फिर उन दोनों शख्स ने सिपाही अमरदीप के साथ लात घूंसों से मारपीट और उसका पर्स भी लूट लिया और उसे जख्मी हालत में वहीं छोड़ गए। कुछ ही देर बाद उन्होंने एक प्रॉपर्टी डीलर के ऑफिस के बाहर गोलियां दागी, फिर वहां से भाग गए। अमरदीप की शिकायत पर मामला दर्ज कर लिया गया और आज बाहरी उत्तरी जिले के स्पेशल स्टाफ ने तकनीकी मदद और गुप्त सूचना के आधार पर अपराधी को पकड़ने के लिए जाल बिछाया, जहां थाना नरेला इंडस्ट्रियल एरिया के क्षेत्र में प्रमोद को आने की सूचना मिली। जब प्रमोद को रोकने के लिए पुलिस ने इशारा किया तो उसने बेधड़क पुलिस पर फायर शुरू कर दिया। पुलिस ने अपने बचाव में भी फायर किया और प्रमोद के पैर में गोली लगी और बामुश्किल उसको काबू में कर लिया।
26 नवंबर को जहांगीरपुरी थाना क्षेत्र के अंदर प्रमोद एलियस मूला व उसके अन्य कुछ साथियों द्वारा एक पुलिसकर्मी के साथ काफी ज्यादा मारपीट की गई। उनके चेस्ट के ऊपर पिस्तौल रखा गया और ट्रिगर प्रेस हुआ। यह उनकी अच्छी किस्मत थी कि गोली फायर नहीं हुई। उसके बाद इन लोगों ने आगे जाके भी कई राउंड फायर किए। इस घटना के बाद से ही प्रमोद एलियस मूला फरार था। एक सीक्रेट इंफॉर्मेशन के तहत मालूम हुआ कि यह बाहरी उत्तरी जिले में आने वाला है। इसे इंटरसेप्ट किया गया। पुलिस पार्टी को देखते इसने फायरिंग शुरू कर दी। एक गोली हेड कांस्टेबल अनिल मलिक के बुलेट प्रूफ जैकेट पर लगी। हेड कांस्टेबल विक्रांत को भी इस ऑपरेशन में काफी चोटें आई। फाइनली इसे ओवरपावर किया गया। इस दौरान एक गोली इसके पांव में भी लगी। इसे अस्पताल रेफर कर दिया गया है और इसकी कंडीशन सेफ है।